दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आप लोगों को Oil India Ltd समेत आठ ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है नेशनल प्लास्टिक टेक। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 166 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है वन रुपीस का और इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सिक्स्थ ऑफ सितंबर की होने वाली है। एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सिक्स्थ ऑफ सितंबर की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है सार्थक मेटल लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 255 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है वन रुपीस का और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो नाइन्थ ऑफ अगस्त की होने वाली है। एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि नाइन्थ ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Shri Dinesh mills limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 522 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टेन रुपीस का और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट रहेगी वो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त की होगी। एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है लैनकर होल्डिंग लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 52 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे stock bonus अनाउंस कर दिया है वन इस टू टू के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ Bonus मिलेगा, मतलब टोटल में यहाँ पे आपके जो दो स्टॉक्स हैं वो तीन स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। एंड इस stock bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो एटीन्थ ऑफ अगस्त की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है सेल्जर इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 336 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 2.20 रुपीस का और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट है वो ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त की होने वाली है। एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है वी गार्ड लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 255 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है 1.30 रुपीस का और डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट है वो सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त की होने वाली है। एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सेवनटीन्थ ऑफ अगस्त की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है एवेंटेल लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 822 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस कर दिया है वन इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका जो एक स्टॉक है वो टोटल में यहाँ पे पांच स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएगा। या फिर आप ये भी कह सकते हो आपके पास में इस कंपनी के जितने भी स्टॉक्स हैं वो सबके सब यहाँ पे पांच गुना हो जाएंगे। एंड stock split को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सिक्सटीन्थ ऑफ अगस्त की होने वाली है। एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सिक्सटीन्थ ऑफ अगस्त की। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Oil India Ltd। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 271 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दी है एट्थ ऑफ अगस्त, यानी कि कल के दिन को। एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस रहने वाला है वो क्वार्टर वन के रिजल्ट्स को लेकर रहने वाला है।
अब जरूर से आप ऑयल इंडिया के स्टॉक के ऊपर में नजर बना के रखिएगा, बिकॉज काफी ज्यादा हाई एक्सपेक्टेशंस है कंपनी का जो लास्ट क्वार्टर का डेटा है उसके हिसाब से इस क्वार्टर का जो रिजल्ट है वो काफी अच्छा हमें आता हुआ देखने को मिल सकता है। और अगर ऐसा ही होता है कि कंपनी का क्वार्टर वन रिजल्ट जो है लास्ट क्वार्टर से अच्छा आता है तो डेफिनेटली स्टॉक में हमें एक शानदार रैली देखने को मिल सकती है। इसी वजह से आप ऑयल इंडिया के स्टॉक को जो है अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लीजिएगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर में इतना ही। यही आठ स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बिकॉज फिनोमीडिया के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.